Hello dear students, sample question paper 2023 class12physics question number 32 का बी पार्ट है ये। Two cells of EMF E1 and E2, ये दो सेल्स हैं E1 और E2, and internal resistance R1 R2 respectively, और ये इनके internal resistance है। Are connected in parallel as shown figure, ये पैरेलल में कनेक्टेड है फिगर के according. Deduce the expression for the equivalent EMF of the combination, दोनों सेलों का कॉम्बिनेशन करने के बाद टोटल ईएमएफ पूछ रहा है। And equivalent internal resistance of the combination, internal resistance भी पूछ रहा है। And potential difference between the points A and B. तो जानते हो ये सर्किट, ये किसी सर्किट का पार्ट है, ये कंप्लीट है, नीचे से, नीचे से ऐसे कंप्लीट है, तभी तो करंट यहाँ से गई, ऐसे जाएगी और ऐसे लौट के वापस आ जाएगी, है ना। ये किसी सर्किट का एक पार्ट है, कंप्लीट सर्किट का एक पार्ट ले लिया है, ठीक, इनकम्प्लीट नहीं है। अगर इनकम्प्लीट हो तो करंट फ्लो करेगी नहीं, है ना। ऐसे थोड़ी कि यहाँ आके करंट रुक जाएगी, ये किसी सर्किट का पार्ट होगा पूरा। क्लियर है, एक पॉइंट। दूसरा, इस सेल ने कितनी करंट ड्रॉ करी होगी, आई वन, और इस वाले सेल ने आई टू, दोनों यहाँ पे मीट कर गई होंगी। According to, uh, Kirchhoff's junction law से अगर तुम देखोगे तो I is equal to I one plus I two, इस वाले पॉइंट पर जंक्शन लॉ लगा सकते हो, ठीक। एक तो ये, और हमसे देखो potential difference between points A and B भी पूछ रहा है, तो लेट कर लो सबसे पहले। लेट वी क्या है, potential difference between points A and B, इसे आप ऐसे लिख सकते हो V A minus B B. अब जरा चेक करो, इस सेल का जो पॉजिटिव टर्मिनल है वो डायरेक्टली ए से कनेक्टेड है और नेगेटिव टर्मिनल डायरेक्टली बी से कनेक्टेड है। ऐसे इस सेल का भी पॉजिटिव टर्मिनल डायरेक्टली ए से कनेक्टेड है और नेगेटिव टर्मिनल डायरेक्टली बी से कनेक्टेड है। इसलिए इसके दूसरे नाम क्या ले सकते हो, क्या इसका नेम केवल potential difference between points A and B है? इसका एक और नाम ये लिख सकते हैं हम, terminal potential difference of cell E one. ये सेल E1 का टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस भी है, क्योंकि ये देखो ये पॉजिटिव टर्मिनल है और ये negative terminal. Positive terminal directly A से कनेक्टेड है और नेगेटिव टर्मिनल डायरेक्टली बी से कनेक्टेड है। इसीलिए इस potential difference between points A and B को हम terminal potential difference of cell E one भी कहेंगे, और इसी का दूसरा नाम होगा terminal potential difference of cell of cell E2। अब ये भी कह देते हैं कि सेल E1 और E2 are parallel combination, so, uh, इनके टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस सेम होंगे, इसी कंसेप्ट से बोला है, ठीक। तो एक पॉइंट तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक। अच्छा, अब इसमें एक पॉइंट और कि अगर इस जगह पर जंक्शन लॉ लगाते हैं तो ना हम ये भी लिख सकते हैं आई बराबर I one plus I two, इसे इक्वेशन वन डालते हैं, ठीक। देखो I one और आई टू ऐड होके आई देगा। अब ये करंट ऐसे आ रही होगी, यहाँ सर्किट कंप्लीट होगा, फिर वापस इसमें फिर यहाँ से करंट एंटर कर रही होगी कितनी, I one. किसी सेल के पॉजिटिव टर्मिनल से जितनी करंट लीव करती है नेगेटिव में उतनी एंटर करती है, और इसमें आई टू ऐसे, ठीक। तो अगर मैं यहाँ इसे सॉल्व करना चाहता हूँ, टोटल ईएमएफ निकालना चाहता हूँ पूरे कॉम्बिनेशन का, तो I one की वैल्यू निकालो, आई टू की वैल्यू निकाल लो, और दोनों की वैल्यू यहाँ पुट कर दो। पुट करके फिर सॉल्व करेंगे, फिर देखते हैं कि क्या स्टेटमेंट आता है, ठीक है। तो पहले क्या करते हैं, for cell, for cell E one के लिए लिखते हैं, इस सेल के लिए लिखते हैं। फॉर सेल E1 के लिए लिख रहे हैं तो सारी चीजें सेल E1 के लिए लिखेंगे और फॉर्मूला लगा रहे हैं सेल का, V is equal to E minus I R, ये वाला फॉर्मूला हम इसमें यूज कर रहे हैं, V is equal to E minus I R। अब सेल E1 के लिए लिख रहे हैं, सारी चीजें E1 की, तो V इसका नाम होता है terminal potential difference of cell, इसका नाम क्या है यहाँ, terminal potential difference of cell, और इसका नाम है EMF, और ये करंट है आपकी, और ये internal resistance है, internal resistance ना। अब देखो कौन से सेल के लिए लिख रहे हैं, E1 के लिए, सारी चीजें E1 की। तो सेल E1 का टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस कितना लेट किया है मैंने, V, है ना, तो इसीलिए V is equal to cell E1 की सारी चीजें लिखनी है, E M F, E one F का E M F E one, current इसमें कितनी है I one, और internal resistance कितना है r1। देखो सब कुछ सेल E1 का लिखा, current I one, E M F E one, internal resistance R one, लेकिन सेल E1 का जो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस है वो तो V ही है, इसीलिए V ही लिखा। यहां से आप कैलकुलेट करके क्या निकाल लो, I one यहां पुट करने के लिए, तो यहां से इसको दल ले आओ पहले, I one R one is equal to, इसको दल ले आएंगे E one minus के वी, यहां से I one निकालें तो E one minus V over R one, क्या इसको ऐसे लिख सकते हैं, E one upon R one minus V over R one, है ना। तो देखो मैंने I one निकाल लिया। ऐसे ही सेल ये I one की वैल्यू निकल आई, देखो ये वाली, ऐसे ही आपको आई टू के वैल्यू फाइंड आउट करनी है इसमें रखने के लिए, तो फॉर सेल ई टू के लिए, फॉर सेल ई टू के लिए। अब यही वाला फॉर्मूला दोबारा से यूज करें तो सब कुछ सेल ई टू का, V बराबर E two minus I two R two. V same क्यों रख रहे हैं? क्योंकि ये जो वी है वो terminal potential difference of cell E two भी है। सेल ई टू के बारे में लिख रहे हैं, सारी चीजें सेल ई टू के लिए लिखेंगे ना, तो V E two I two R two सब कुछ। ऐसे ही सिमिलरली इसको करेंगे तो यहाँ से सॉल्व करने पर जो आई टू आएगा आपका, यहाँ सॉल्व करने पर जो आई टू की वैल्यू आएगी आई टू, वो आएगी E two over R two minus V over R two, similarly है ना। तो आई टू की वैल्यू देखो ये निकले आई, ये आई टू की निकले आई, है ना। अब ये दोनों वैल्यू पुट कर देंगे हम किसमें, इक्वेशन फर्स्ट में। अगर हम इक्वेशन फर्स्ट में ये दोनों वैल्यू पुट करें, देखो आगे देखते हैं, दोनों वैल्यू किसमें पुट करते हैं हम, इसमें पुट करके देखते हैं, ठीक। तो फ्रॉम इक्वेशन, अभी समझ में आएगा कि हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्लैरिटी आ जाएगी बिल्कुल। From equation one, I is equal to कितना है, I one plus I two, है ना। और ये दोनों वैल्यू पुट कर देना आप, जो निकाली हमने ये वाली यहाँ, तो I is equal to E one over R one minus V over R one plus इसको, चलो आई टू की, आई टू की वैल्यू और पुट कर दो, कितनी है, E two over R two minus V over R two. अब यहाँ से आप वी के लिए निकालो, क्यों निकालो जरा एक अलग से स्टेप बताऊँ, फिर मैं आपको आगे कंटिन्यू करूँगा। देखो जैसे ये सेल ई वन के लिए लगाया आपने, ये किस लिए लगाया है आपने, ये फॉर्मूला सेल ई वन के लिए लगाया, तो सारी चीजें तुमने सेल ई वन की लिखी। जब तुमने सेल ई टू के लिए लगाया तो ये फॉर्मूला सारी चीजें तुमने सेल ई टू के लिए लिखी। ऐसे ही अगर हम कंबाइंड सेल के लिए लिखें कि अगर ये दोनों सेल कंबाइंड होकर एक बन जाए, अगर ये दोनों सेल कंबाइंड होकर एक बन जाए तो कुछ ऐसा सेल दिखेगा, ये, ये पॉइंट ए और ये पॉइंट बी, इसका ई इक्विवेलेंट हमें निकालना है और इसका internal resistance आर इक्विवेलेंट, है ना, ऐसा बन जाएगा। और ऐसा अगर बन जाएगा तो सोचो कि इसका कंबाइंड फॉर्मूला लिखें तो V बराबर E equivalent minus I into R equivalent, इसमें करंट जा रही होगी आई और आई ही इसमें एंटर कर रही होगी, ये टोटल करंट है ना आई। देखो ये जब इसको एक कर दोगे तो यही तो करंट इससे लीव करेगी और ये करंट एंटर करेगी, तो इसीलिए आई लिखा। Equivalent I current total current R equivalent V same क्यों रखा सर? इसमें भी वी लिख दिया तुमने। तो देखो ये किसके अक्रॉस जुड़ा हुआ है? इसका पॉजिटिव टर्मिनल ए के क्रॉस और नेगेटिव टर्मिनल बी के क्रॉस, और ए और बी के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस तो वी है ना, इसीलिए इसके क्रॉस भी वी रहेगा। पैरेलल कॉम्बिनेशन में पोटेंशियल डिफरेंस सेम रह सकता है, रहता है, ऐसे कह देते हैं बहुत से टीचर, है ना। मैंने ऐसे समझाया है, क्लैरिटी है, ठीक, बस यही कंसेप्ट है। अब देखो, अब मैं इसमें क्या करना चाहता हूँ, ये तो कंबाइंड सेल के लिए है, ये ऐसी ही इक्वेशन मैं यहाँ से लाना चाहता हूँ, फिर इस इक्वेशन का इस इक्वेशन के साथ क्या करूँगा, कंपैरिजन। चलो अभी समझ में आता है, करके देखते हैं। पहले यहाँ से ये वाली इक्वेशन बनानी है तो वी को सेपरेट करना है, ध्यान रखना, है ना। मैं इसमें ऐसा क्या करूँगा, वी वन साइड करके और बाकी के सबको एक साइड कर लूँगा, तभी तो मैं कंपेरिजन कर पाऊँगा। ठीक, करते हैं। आई को इधर ले आए और वी वन we to को इधर ले आए, तो V upon R one plus V upon R two is equal to E one upon R one plus E two upon R two minus I. यहाँ से अगर मैं R one R two LCM ले लूँ तो इसे लिख पाऊँगा we, common ले लेता हूँ वी, और लिख पाऊँगा R two plus R one is equal to, यहाँ से अगर मैं R one R two LCM ले लूँ तो यहाँ लिख पाऊँगा E one R two plus E two R one और नीचे वन लिखने के बाद I R one R two. ठीक, इससे तो ये कैंसिल कर, कैंसिल कर दिया, तो वी की वैल्यू निकाल लूँ, E one R two plus E two R one minus I R one R two divided by R one plus R two. ठीक, अब इसको एक बार इसके नीचे, एक बार इसके नीचे लिख लेता हूँ, ऐसे लिख सकता हूँ, देखो सेपरेट करके E one R two plus E two R one divide by R one plus R two, ये एक तरफ लिख लिया मैंने, माइनस आई ये आर वन आर टू और नीचे R one plus R two. देखो इसको ऐसे लिख लिया, ये भी आ गया। देखो, हम्म, ये इक्वेशन नंबर मैंने डाल दी, अ, आपकी पहली, दूसरी, चलो दूसरी इक्वेशन डाल देता हूँ, यहाँ तक आ गया। For combined combination of the cell, combination of cell, जब ये दोनों सेलों का तुम कॉम्बिनेशन कर दोगे, ऐसे ये आई था, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, ये भी आई था, ये E1, ये E2, ये इंटररेजिस्टेंस r1, ये R2। जब इन दोनों का आप कॉम्बिनेशन कर दोगे, इन दोनों का सेलों का कॉम्बिनेशन कर दोगे तो एक सेल बन जाएगा ऐसे।
जिसका ईएमएफ होगा ई इक्विवेलेंट, ये आर इक्विवेलेंट और ये पॉइंट ए और ये पॉइंट बी, और ए और बी के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस हमने we consider किया है। इसमें भी ए और बी के क्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस हमने लेट किया है ना, वो we let किया है। देखो ये इतना, ये we let किया है मैंने, पोटेंशियल डिफरेंस we, ये वाला ए और बी के क्रॉस। तो अभी भी तो ए और बी के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस we रहेगा ना, क्योंकि हमने let he potential difference between point A and B let he V किया है। तो ए और बी के क्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है ये वी, ये दोनों कंबाइंड होकर जुड़ेंगे तो ए और बी के बीच में ही ना कॉम्बिनेशन होने के बाद कितना, इसीलिए फॉर कॉम्बिनेशन ऑफ सेल के लिखें, इसको लिखें तो वी बराबर E equivalent minus I equivalent. इसमें I current जाएगी बेटा पर, क्योंकि ये टोटल करंट जाएगी इसमें, इसमें भले ही I one थी यहाँ पे, यहाँ पे आई टू थी, बट दोनों टोटल होके नहीं आई हो गया था। ये इक्वेशन नंबर थ्री। अब equation comparison, the equation two and three, अगर कंपैरिजन करें तो कोई यहाँ पे भी वी है, यहाँ पे भी वी है, देख रहा है ये वी है और यहाँ पे भी वी है, और यहाँ इक्विवेलेंट है तो इक्विवेलेंट की जगह पे ये है, इसीलिए ई इक्विवेलेंट कितना आया E one R two plus E two R one divide by R one plus R two. देखो इक्विवेलेंट तो इतना आ गया, ये तो ई इक्विवेलेंट ई एफ आ गया एक, एंड आर इक्विवेलेंट कितना आया देखो माइनस लग रहा है तो माइनस लग रहा है, आई है तो आई है, ये आर इक्विवेलेंट की जगह पे लिखा हुआ है, इसलिए आर इक्विवेलेंट internal resistance जो आया, internal resistance equivalent equivalent resistance वो आया R one R two divide by R one plus R two. चाहो तो आप इसे ऐसे भी लिख सकते हो, R equivalent is equal to one upon R one plus one upon R two, ऐसे भी लिख सकते हो, और ये भी ठीक। ये इक्विवेलेंट ई एम एफ आ गया। देखो पूछा क्या था, equivalent E M F the combination, तो एक तो यही हो गया। हम्म। दूसरा पूछा था equivalent internal resistance of the combination, तो दूसरा ये हो गया। और तीसरा जो पूछा था वो पोटेंशियल डिफरेंस, तीसरा रिजल्ट ये हो गया। तो हमारे तीन रिजल्ट हुए जो आंसर में है। देखो पहला रिजल्ट ये है, फर्स्ट रिजल्ट ये है, एक आंसर ये है आपका, दूसरा आंसर आपका ये है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस पूछ रहा है, ये कह दो या ये वाला कह दो, ये वाला कह दो, ये आंसर है दूसरा, ठीक। और तीसरा आंसर ये है थर्ड वाला, जिसमें पोटेंशियल डिफरेंस पूछ रहा है between the point A and B, है ना, ये वाला, ये थर्ड पार्ट का आंसर है आपका, ठीक है, जिसमें पोटेंशियल डिफरेंस पूछ रहा है किसके बिटवीन, ए और बी के बिटवीन। देखिए potential difference the points A and B, ये थर्ड वाले पॉइंट का आंसर होगा, कौन सा वाला, ये, ये थर्ड, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये तीनों आंसर आपके सामने है, ठीक। पढ़ते रहिए और खुश रहिए। Thank you.